राजधानी में डूप दिकार बैल गाड़ी से चान लेवा छलान स्रडकों पर लबा लबा जाम बारिश से बेहाल दिल्ली यह कोई नहर नाला या नदी नहीं है यह देश की राजधानी की सबक का हाल है आसमान से पानी गिरा नहीं कि दिल्ली डूबनी शुरू हो जाती है चंद घंटों की बारिश में अंडर पास बंद हो जाते हैं सड़कव पर जाम लग जाता है और दिल्ली के पेरिस और सिड्नी बनाने के तावे पानी की जलवरा में डूप के मर जाते हैं अब मेरा एकी सपना है पूरा दिल्ली को चमकाना है सारी कंदगी साफ करनी है ये कोई गौव नहीं है बलकि देश की राजधानी में बैल गाड़ी चल रही है और सड़क ऐसी कि बैल गाड़ी का सफर भी जानलेवा पन जाए पानी पार करने के लिए बैल गाड़ी का सहरा तो ले लिया लेकिन अकेला बैल इतनी सवारियों का कहां बोज उठाने वाला तुगलकाबाद के अंडर पास में तो गाड़ी बस फसने शुरू हो गई लगातार बुधवार रास्تे ही बारिश हो रही है उसका नतीजा यह है कि दिल्ली में कई जगों पर पानी जमा हो गया है आप देख सकते हैं पुल प्रहलाथ पूरी लाके में क्या हालात है इस अंडर पास के नीचे पूरी तरीके से पानी यहाँ पर जमा हो गया इस वज़ा से दोनों तरफ से ट्रैफिक को बंद कर दिया गया है सुबह दो बसें यहाँ पर जो क्रॉस करने की कोशित कर रही थी वो अंदर बंद हो गई दिले के तिमारपूर की सड़क स्विमिंग फूल में तब्दील हो गई गाडियों ने बीच सड़क पर सरेंडर करना शुरू कर दिया हालत यह हो गई कि पानी निकासे के लिए मैन होल का धखकन खोलना पड़ा पूरी तरह से जल जमाव है जिसके चलते ट्राफिक जाम तो है ही लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब मौनसून की तयारियों की बात कही जाती थी वो तयारियां है कहाँ पे देखिए कितना पानी और किस तरह की स्थिती है आपको यह यकीन होता है कि आप देश की राजधानी दिल्ली की सडकों पर हैं हमतिमारपूर में हैं लेकिन लगता नहीं कि यह दरसल सडक है किसी सैलाब में बदल रही है यह तस्वीर और ऐसे में बरसात अभी भी जारी है जाहिर है आगे तस्वीर कैसी होगी अंदाजा लगाया जा सकता ये दिल्ली का जखीरा इलागे का अंदर पास है सदरा देखिए जल भराब से इस अंदर पास की क्या हालत हो गई है ये कार डूपते डूपते वची पानी के बीच धंका देकर जैसे तैसे इस कार को पानी से बाहर निकाला गया वोके पर मदद नहीं मिलती तो इस कार के ड्रैवर की जान दी जा सकती थी कुछ घंटे की बारिश ने दिल्ली को दर्या बना दिया और सफर को मुश्किल और जान लेवा आज तक गेड़ो